नमस्ते इस लेर्णिंग वीडियो में हम नया एकाउंट ओपनिंग प्रसेश सीखेंगे जिसमें हम अधार सेडिंग के जरीए EKYC मोड में एकाउंट ओपन करेंगे सबसे पहले हम अपना यहाँ पर यूजर नेम एंटर करेंगे और फिर नेक्स पर क्लिक करेंगे Next पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें पासवर्ड एंटर करना होगा याद रखना आप अपना यूजर आईडी और पासवर्ड किसी भी अन्या ब्लफ के साथ शैर नहीं करेंगे यूसर नहीं पास्वर एंटर करने के बाद आप यहां पे home स्क्रीन में आ गए हैं यहां पे हमें customer का mobile number एंटर करकर सर्च पर क्लिक करना होगा जैसे कि आप यहां right side में देख सकते हैं new potential customer दिखा गया है याने यह customer Finno Payments Bank के लिए नया है यहाँ पर आप देखिएंगे तो Open Account Option में दिख रहा है हम इस Open Account Option पर क्लिक करेंगे Open Account Option पर क्लिक करने पर आप यहाँ देख सकते हैं हमारे पास दो Option आ रहा है प्रथम Saving Account और BC Pool Account यहाँ पर हम प्रथम Saving Account उपन करने वाले हैं हम प्रथम Saving Account पर क्लिक करेंगे प्रथम Saving Account यहाँ पर आप देख सकते हैं Product Benefits लिस्ट किये गए हैं 10 Product Benefits हैं जो हम अपने कस्टमर को बताएंगे यहाँ पर Account Selection में आप देखोगे Debit Card Yes or No है यहाँ आप कस्टमर को Debit Card का Option देगे यह Debit Card उसके Fino Bank Account से लिंक होगा और Debit Card लेने से कस्टमर किसी भी ATM से पैसे विड्रॉ कर सकता है और उसे पैसे विड्रॉ करने के लिए Fino Payments Bank विजिट करने की जरुवत नहीं पड़ेगी कस्टमर इस Debit Card से बिग बजार या किसी भी रिटेल आउटलेट में या किसी भी शॉप में जहाँ पर Debit Card Accept होता है वहाँ पर शॉपिंग कर सकता है आज केल आपने देखा ही होगा कि ओनलाइन साइट्स जैसे Amazon Flip Card पर बहुत सारे ओफर्स मिलते हैं कस्टमर यहाँ पर भी Secure तरीके से शॉपिंग करने के लिए Fino Debit Card का इस्तमाल कर सकता है साथ ही साथ Fino Debit Card में कस्टमर को Free Accidental Death Cover भी मिलता है हमारे पास दो प्रकार के Debit Card उपलब्द हैं एक Classic Debit Card और दूसरा Platinum Debit Card कस्टमर को अपने जरूरत के हिसाब से कोई भी Debit Card लेनी की सुविदा है लेकिन Platinum Debit Card के साथ कस्टमर को ज़ादा Cash Feed Driver Limit और ज़ादा Online Shopping Limit मिलती है साथ ही साथ Platinum Debit Card में कस्टमर को ज़ादा Accidental Insurance Cover भी मिलता है So Debit Card में आप देखोगे तो यहाँ पर Classic Rupay Debit Card Option है यहाँ पर Drop Down में आप क्लिक करोगे तो Platinum Rupay है हमेशा कोशिश करेंगे कस्टमर को हम Platinum Rupay Card दे जिसमें उसको ज़ादा जैसे आप देख सकते हैं उसके नीचे यहाँ पर Applicable Charges में 265.50 पैसे यह हमारे Platinum Rupay Card का चार्ज है आप देखोगे तो Classic पे यह चार्ज थोड़ा कम है बट रूपे पे चार्ज थोड़ा ज़ादा है लेकिन comparatively Platinum Rupay Card पे कस्टमर को ज़ादा Benefits मिलेंगे इसमें कस्टमर को हमेशा Platinum Rupay Card रेकमेंड करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आधार सीडिंग का एक पॉइंट दिया गया है जहाँ पे हम बोल रहे हैं कि कस्टमर DBT Benefit याने Direct Benefit Transfer चाहता है की नहीं चाहता है आधार सीडिंग सुविदा के माध्यम से कस्टमर सरकार द्वारा दी जा रही आर्थिक मदद को सीधे अपने बैंक खाते में प्राप्त कर सकता है इसको हम बैंकिंग भाषा में DBT याने Direct Benefit Transfer भी कहते हैं हमें ध्यान रखना है की कस्टमर अपनी आधार सीडिंग इन्फॉर्मेशन सही दे अगर कस्टमर अपनी कोई भी आधार सीडिंग डीटेल्स गलत देता है और हम उसे एंटर करते हैं अगर कस्टमर अपनी कोई भी आधार सीडिंग डीटेल्स गलत देता है जैसे कस्टमर कहता है कि उसका कोई भी अकाउंट में आधार सीडिंग नहीं हुआ है लेकिन अगर उसका कोई भी अकाउंट में ڈीटेल जो कस्तमर के देने पे हम account opening के वक्त सेलेक करेंगे कस्तमर का कोई भी गलत अधार sitting details कस्तमर के इस अधार sitting request को reject कर देगा और यह अधार sitting request request रिजेक्ट होने पे कस्तमर का account restrict हो जाएगा और कस्तमर को अपना account operate करने में परशानी होगी इसलिए कस्टमर का सही आधार सीडिंग डिटेल्स सिलक करवाना जरूरी है आप कस्टमर से पूछेंगे कि वो अपना dbt याने direct benefit transfer फीनो खाते में चाहता है कि नहीं अगर कस्टमर dbt benefit फीनो खाते में चाहता है तो आप उससे ये पूछेंगे कि उसने अपने किसी भी bank account में आधार सीडिंग याने dbt benefit पाने के लिए आवेदन याने apply किया है कि नहीं apply नहीं किया है तो आप पहला option सिलक करेंगे अगर customer ने अपने किसी भी अन्य bank account में अधार सेडिंग याने dbt benefit के लिए आवेदन पहले सी ही किया हुआ है और वो ये चाहता है कि वो आगे से अपने नए फिनो पेमेंस bank account में dbt benefit प्राप्त करें तो आप customer के लिए second option सिलेक करेंगे second option सिलेक करने के बाद आपको customer का वो bank account सिलेक करना होगा जिसमें उसे अभी dbt benefit याने direct benefit transfer मिल रहा है याद रखना हमें यहाँ पे customer का सही bank account सिलेक करना ज़रूरी है नहीं तो उसका ये आदार सीडिंग request fail हो जाएगा और उसका account खुलने के बाद restriction में चला जाएगा और उसे account operate करने में परिशानी होगी इसलिए customer का सही आदार सीडिंग details सिलेक करवाना ज़रूरी है तो आदार सीडिंग में अगर हम yes पे click करते हैं तो customer को कोई भी dbt benefit जैसे की gas का subsidy या कोई भी सरकारी dbt benefit directly फिनो payments bank की इस account में आएगी अगर आप आधार सीडिंग में yes करेंगे तो देख सकते हैं नीचे ekyc option आपको दिख रहा है अगर आप आधार सीडिंग में no करेंगे तो आप देखोगे आपको यहां पे non ekyc याने digital kyc यह option दिख रहा है तो इस वीडियो को आप enter जरूर देखें फिलाल अभी हम इस वीडियो में आधा सीडिंग में yes क्लिक करके ekyc के माधियम से account open करेंगे तो हम यहां पर ekyc पर क्लिक करेंगे अब आप यहां देख सकते हैं उपर यह 6 step से जो हम follow करेंगे पहला है ekyc का यहां पर हम customer का अधार नमबर एंटर करेंगे अधार नमबर एंटर करने के बाद हम यह बीच वाला जो हमारा icon है थमका इस पर क customer को biometric device पर अपना finger रखने करेंगे तो यह अधार नमबर एंटर करने के बाद आप यहां पर एक चेक बॉक्स है इस पर क्लिक करेंगे जिसमें customer यह concern दे रहा है कि हम आधार सर्वर से उसका data fetch कर सकते हैं account opening के लिए यह चेक बॉक्स पर क्लिक करने के बाद हम इस ब्लू आइकन पर क्लिक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे और यह हमारा अधार अधार का डेटा हमने फैच कर लिया है तो यह अब देटा देख रही है आप हम customer को पूछ सकते हैं कि उसका अधार काड बनाते वक्त का डेटा है तो अपर कस्तमर की शादी हो चुकी है तो आप उसको पूछ के accordingly married यह बाकी option से लेकर सकते हैं अगर customer single है तो आप singly click करके रखेंगे यहाँ पर कस्तमर का email id हम पूछ के email id capture कर सकते हैं email id capture करने के बाद आप यहाँ पर देखो कि mother's maiden name दिया गया है यहाँ क्लिक करेंगे और customer से कि माता जी का नाम पूछ के यहाँ पर एंटर करेंगे occupation पर हम क्लिक करेंगे और customer का जो occupation है वो सेलेक करेंगे अब सबसे important चीज़े हम देख रहे हैं यहाँ पर mailing address यहाँ पर आप देख सकते हैं हमले पास दो option है address same as अधार address address different than अधार address सो अगर customer का mailing address आधा address same है सो हम यह पहला वाल option पर क्लिक करेंगे जैसे आप देख सकते हैं पहले वाले option पर क्लिक करने पर जो आधार में address है customer का वह address यहाँ पर automatically capture हो गया है और हम next पर क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं लेकिन अगर customer का mailing address याने की communication address और आधार का address अलग है तो हमें यह नीचे वाला option से लेक करना होगा जैसे कि आप देख सकते हैं यह pop-up message यह कह रहा है कि customer को nearest फिनो पिमेंज बैंक विजिट करना होगा इसका मतलब यह है कि अगर customer अपना आधार और mailing address अलग-अलग जाता है तो उसे अपना account फिनो पिमेंज बैंक के ब्रांच में ही जाकर खोलना होगा फिलाल यह सुविदा merchant point पे उप्तलब्ध नहीं है याने कि हम merchant point पे केवल वही account open कर पाएंगे जहां customer अपना आधार address ही mailing address चाता है अब हम ok पे click करेंगे और पहले option पे click करेंगे हम merchant point पे हमेशा address same as आधार address select करके ही account open करेंगे यहां आप देखेंगे तो यह हबसे important step है जहां पे आफ यह address proof में से कोई एक proof select कर सकते हैं यह हमारे OVD का official valid document का list है हम customer का driving license, नरेगा job card, passport या voter ID card जो आपने mailing address एंटर किया है वो address यह चारों में से कोई एक document पे होना चाहिए याद रखना हम सिर्फ यह चारी OVD documents select कर सकते हैं कि as address proof अगर customer का mailing address और आधार address सेम नहीं है तो अगर सेम है तो इसकी कोई शरुवत नहीं है बड़ यहां पे आपने देखा जैसे की customer ने कहा कि उसका mailing address यह communication address और आधार address अलग है तो हमने यह पूरा इंटर किया और उसके बाद यहां पे हम जो proof है वो select करेंगे जाँ दुड़ित बादूल करेंगे